जय मसीह की। आज हम परमेश्वर के वचन से देखेंगे कि परमेश्वर हमें हर एक बंधुआई से, हर एक बीमारी से, हर एक परेशानी से आजाद करना चाहते हैं। जब परमेश्वर ने देखा कि इजरायली मिस्र देश की गुलामी में पड़े हुए हैं, उनकी तकलीफ को, उनकी परेशानियों को परमेश्वर ने सुना और परमेश्वर ने इस काम के लिए मूसा को ठहराया कि उस गुलामी से, मिस्र की गुलामी से इजरायलियों को आजाद करे। परमेश्वर ने अपने पुत्र प्रभु यीशु मसीह को इस धरती पर इसलिए भेजा कि वो हमें हर एक परेशानियों से आजाद करे, हमें बंधनों से आजाद करे, शैतान के बंधनों से आजाद करे, हमें मृत्यु के बंधन से आजाद करे और हमें एक अनंत ऐसा जीवन दे जिसमें हम, जिसके द्वारा से, जिस प्रभु यीशु मसीह के नाम के द्वारा से उस स्वर्ग स्थान में पहुंचने वाले हो सके। आज परमेश्वर नहीं चाहते हैं कि हम किसी भी परेशानी में रहे, किसी भी बंधन में रहे। अगर हम परमेश्वर के वचन से देखें कि अड़तीस साल का जो एक व्यक्ति था, वो जब बीमार था तो प्रभु यीशु मसीह उसके पास आकर के उसे पूछते हैं, क्या तू चंगा होना चाहता है? परमेश्वर हमसे नहीं चाहते हैं कि हम किसी बंधन या परेशानी में या बंधुआई में रहें। प्रभु यीशु मसीह हमें आजाद करना चाहते हैं, क्योंकि वो हमें आजाद करने आए। अगर आप आज किसी परेशानी में हैं तो प्रभु यीशु मसीह के नाम को पुकारें। अगर आज आप किसी बंधन में हैं तो प्रभु यीशु मसीह के नाम को पुकारें, क्योंकि वो हमें आजादी देना चाहते हैं, हमें स्वतंत्रता देना चाहते हैं। आज हम परमेश्वर के वचन से देखेंगे निर्गमन उसके थर्टींथ चैप्टर और उसके हम देखेंगे सेवनटीन्थ पद में लिखा हुआ है कि जब परमेश्वर ने फिरौन के कब्जे से इजराइलियों को छुड़ाया तो उसने उन, उस, उनको चक्कर खिला करके लिखा हुआ है कि ये लंबे रास्ते से लेकर के गया, क्योंकि वो पलिश्तियों से के देश से उसे नहीं उन्हें नहीं ले जाना चाहता था, क्योंकि वो जानता था कि अगर पर ये इजरायली जब लड़ाइयों को होते हुए देखेंगे तो हो सकता है ये मार्ग से फिर जाएं और ये फिर से मिस्र देश में लौट जाएं, यानी कि गुलामी में लौट जाएं, यानी कि बंधनों में लौट जाएं। परमेश्वर हमारे हर एक बातों को, हमारे हर एक रास्तों को जानते हैं। परमेश्वर जानते हैं कि हमारे लिए कौन सी बात भली है और कौन सी बात हमारे लिए अच्छी है। परमेश्वर इस बात को जानते थे यहाँ पर कि जो छोटा रास्ता है जो पलिश्तियों के देश से जाता है और उनको उस मार्ग में लेकर जाएगा जिस मार्ग में उनको जाना है, वो उनके लिए भला नहीं था। इसलिए परमेश्वर ने उस रास्ते को घुमा करके उनको दूसरे मार्ग से लेकर के गया जो एक बड़ा रास्ता और एक बड़ा मार्ग था। हमें भी ऐसे ही फील होता है जब हम अपने जीवन में चलते हैं तो हमारी प्रार्थनाएं कई बार नहीं सुनी जाती। हो सकता है हमें अपनी जो प्रार्थना हम परमेश्वर के सामने रखते हैं, हमें लगता है कि अभी वो पूरी नहीं हो रही है या उसके लिए बहुत समय लग रहा है, तब क्योंकि हमें ऐसा फील होता है कि हमारी प्रार्थना का उत्तर नहीं मिल रहा है। पर परमेश्वर इस बात को जानते हैं कि हमारे लिए कौन सी बात भली है और कौन सी बात अच्छी। हो सकता है थोड़ा समय लग रहा हो, पर परमेश्वर को पता है कि अगर कोई परेशानी को हम होते हुए देखेंगे तो हो सकता है कि हम परमेश्वर के मार्ग से फिर जाएं। आज हम परमेश्वर के वचन से देखेंगे भजन संहिता उनतीस और उसके पहले पद में लिखा हुआ है, मैं अपनी चाल चलन पर चौकसी करूंगा ताकि मेरे जीभ से पाप ना हो। जब तक दुष्ट मेरे सामने है तब तक मैं लगाम लगाए हुए अपना मुंह बंद किए रहूंगा।
परमेश्वर का वचन आज हमें बताना चाहता है कि ये जो यहाँ पर प्रार्थना की गई है, ये एक पश्चातापी प्रार्थना है। हमें जरूरी है कि जब हम परमेश्वर के नजदीक आते हैं तो हम पश्चाताप करें। बिना पश्चाताप के हम प्रभु यीशु मसीह के नजदीक नहीं आ सकते हैं। परमेश्वर का वचन कहता है कि यहाँ पर इस प्रार्थना में कहा गया है कि मैं अपनी चाल चलन पर चौकसी करूंगा। आज परमेश्वर हमें इस बात को सिखाना चाहते हैं कि जब हम परमेश्वर के नजदीक आए तो हम इस बात को कहें कि प्रभु, मैं अपनी चाल चलन पर चौकसी करूंगा, मैं अपनी जुबान पर लगाम लगाऊंगा, क्योंकि जब तक दुष्ट मेरे सामने है तब तक मैं चुपचाप रहूंगा। क्योंकि परमेश्वर चाहते हैं कि हम अपने आप को, अपने जीवन को परमेश्वर के अनुसार बनाएं, अपने आप का आ, का अंगीकार करें कि हमने पाप किया है और हम आ, पाप आ, में पड़े हुए थे, और जब हम परमेश्वर के नजदीक आते हैं तो परमेश्वर हमें हर एक पापों से बचाते हैं। प्रभु यीशु मसीह हमें हर एक पापों से छुटकारा देते हैं। जरूरी है कि हम अपने पापों का अंगीकार करें, हम पश्चाताप करें, हम परमेश्वर के नजदीक आए। तो जब हम पश्चाताप के साथ प्रभु यीशु मसीह के नजदीक आते हैं तो प्रभु यीशु मसीह हमारी प्रार्थनाओं को सुनते हैं। आज जरूरी है कि हम अपनी चाल चलन पर चौकसी करें, हम किस तरह से चाल चलते हैं।